नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम हमारे देश की संसद के द्वारा जो भी महत्वपूर्ण कानून बनाए जा चुके हैं उन सारे कानून और अधिनियम से जुड़े हुए प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो 9 और 10 मई को जो आपके NTPC CBT 2 में इस टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं उनको भी मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया हुआ है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi डॉट इन के ऊपर मिल जाएगी, वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप SSC CHSL exam की तैयारी Unacademy पर फ्री में करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके Unacademy के ऊपर CHSL की जितनी भी सारी फ्री क्लासेज हैं आप उन क्लासेज को एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको 7 दिनों का फ्री ट्रायल जीतने का भी मौका मिलेगा। तो पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करिए, आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है और वहां से आप अपनी CHSL की तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। Unacademy के किसी भी कोर्स के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए या फिर Unacademy के किसी भी कोर्स पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के ऊपर जितने भी कोर्स हैं उसके ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हैं। Unacademy पर मेरी लाइव क्लास भी होती है जिसमें हम लोग TCS के द्वारा विभिन्न परीक्षाओं में जो आपके प्रश्न पूछे गए हैं जीके के, करंट अफेयर के, उन सारे प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। तो अगर आप अपनी जीके और करंट अफेयर की तैयारी को बेहतर बनाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ही आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी जितनी भी क्लासेज हैं Unacademy के ऊपर सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री हैं, आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है और सारी क्लास की आपको पीडीएफ भी दी जाती है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि FRBMA को 2003 में अधिनियमित किया गया था, जिसके द्वारा सरकार के लिए राजकोषीय घाटे को कम करने के लक्ष्य निर्धारित किए गए थे। तो आपको बताना है कि FRBMA का पूरा नाम क्या है। तो सिंपल सा एक फुल फॉर्म था ये, तो fiscal responsibility and budget management act इसका नाम है। और आपको ये ध्यान रखना है कि भारत की संसद के द्वारा वर्ष 2003 में इस अधिनियम को पारित किया गया था। तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम, जिसे आप लोग monopoly and restrictive trade practices act कहते हैं, ये आपका कौन से साल लागू हुआ था? ध्यान आपको क्या रखना है कि जो हमारे अधिनियम होते हैं वो जिस साल पारित होते हैं उसके एक साल के बाद होते हैं लागू। तो ये जो हमारा एक्ट है ये आपका उन्नीस सौ उनहत्तर में आया था, लेकिन ये लागू हुआ था 1970 में। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद ने नागरिकता अधिनियम किस वर्ष पारित किया था? तो अगर हम लोग सिटीजनशिप एक्ट की बात करते हैं तो हमारी देश की संसद के द्वारा 1955 में इसको पारित किया गया था, यानी कि इस प्रश्न का ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ध्यान रखना है कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 5 से लेकर के 11 के बीच में नागरिकता के प्रावधान दिए गए हैं और उसके लिए जो आपके नियम हैं वो आपको इस सिटीजनशिप एक्ट में देखने को मिलेंगे। समय-समय पर इस एक्ट में संशोधन भी किए गए, जैसे कि 1986 में पहली बार संशोधन हुआ, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह और सबसे नवीनतम संशोधन इसमें 2019 में हुआ था। तो ये सारे पॉइंट भी आपको ध्यान रखने हैं। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम कौन से वर्ष में पारित किया गया था? तो वैसे ये आज़ादी के पहले का अधिनियम है, आपको ध्यान रखना है कि इसे 1904 में पारित किया गया था। कब? 1904 में एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रोटेक्शन एक्ट को पारित किया गया था हमारे देश में। तो सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1955 के लिए वर्ष डैश डैश में एक संशोधन पारित किया गया था। तो आपको पहले ये ध्यान रखना है कि जो हिंदू सक्सेशन एक्ट है ये आपके 1956 में आया था और इसमें जो संशोधन है वो आपके 2005 में किया गया था। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि न्यायालयों की अवमानना अधिनियम को न्यायालयों की अवमानना के लिए दंडित करने और उससे संबंधित उनकी प्रक्रिया को विनियमित करने के लिए कुछ अदालतों की शक्तियों को परिभाषित और सीमित करने के लिए पारित किया गया था। तो आपको बताना है कि इस अधिनियम को किस वर्ष में पारित किया गया था। आपने एक एक्ट सुना होगा जिसका नाम है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट्स एक्ट, और ये जो हमारा एक्ट है अगर आप न्यायालय की अवमानना करते हैं तो उस स्थिति में आपके लागू किया जाता है, और ये संसद के द्वारा 1971 में पारित हुआ था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये चर्चा में भी काफ़ी रहता है, तो ध्यान रखेंगे 1971 में संसद ने इसको पारित किया था। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अधिनियम वर्ष 2005 में पारित किया गया था? तो ये जो प्रश्न है पिछले साल जीडी में भी पूछा गया था, इस साल आपके सीजीएल में भी पूछा गया। तो ये जो हमारा अधिनियम है इसका नाम है घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम, यानी कि protection of women from domestic violence act जो है वो हमारी संसद के द्वारा वर्ष 2005 में पारित किया गया था। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत ने वर्ष डैश डैश में पारित एक अधिनियम के माध्यम से अनियमित जमा योजनाओं के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था। तो ये जो हमारा अधिनियम है ये आपके साल 2019 में संसद के द्वारा पारित किया गया था और इस प्रकार से जो भी आपके अनरेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम थी उन सारे स्कीम के ऊपर हमारी संसद ने प्रतिबंध लगा दिया था। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विद्युत अधिनियम 2003 की धारा 141 के अनुसार अगर आप कहीं पर भी सरकारी लाइट जल रही है, जैसे आपने रोड लाइट वगैरह देखी होगी जो आपके रास्ते पर जलती हैं, तो अगर आप इसे बुझा देते हैं तो आपके ऊपर कितने रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। ये प्रश्न भी इसी साल सीजीएल में आया था और यहाँ पर आपके ऊपर 2000 रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे देश में जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट है इसको संसद के द्वारा वर्ष 2003 में पारित किया गया था। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का संरक्षण और कल्याण अधिनियम लागू हुआ? तो ये जो अधिनियम है इसको लागू किया गया था साल 2007 में। एक्ट का नाम क्या है? तो इसका नाम है protection and welfare of parents and senior citizens act और भारत की संसद के द्वारा इस एक्ट को 2007 में लागू किया गया था। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए भारत सरकार ने गर्भधारण पूर्व और प्रसव पूर्व निदान तकनीक अधिनियम किस साल पारित किया था? तो ये भी पिछले साल जीडी का ही प्रश्न है। ध्यान रखिएगा, इस एक्ट को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में संसद ने पारित किया था। कब? उन्नीस सौ चौरानवे में। नाम इसका क्या है? तो इसका नाम है pre conception and pre natal diagnosis techniques act. तो जो आप कन्याओं के लिंग का पता करते थे या जन्म से पहले बच्चों के लिंग की जांच करवाते थे, उसी को यहाँ पर अवैध करार दिया गया था और इसके लिए हमारी संसद ने उन्नीस सौ चौरानवे में कानून बनाया था। तो यहाँ पर सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण, जिसे आप लोग पॉक्सो अधिनियम कहते हैं, ये आपके कौन से साल पारित किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, पॉक्सो एक्ट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसको वर्ष 2012 में लागू किया गया था, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम, यानी कि air pollution prevention and control act किस साल लागू किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये एक्ट 1981 में लागू हुआ था, यानी कि इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत की संसद के द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की बात करते हैं, इसे साल उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अब पर्यावरण से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम हैं, आइए मैं उनको आपको बता देता हूँ। जैसे कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में आया था। फिर हमारा है जल प्रदूषण नियंत्रण और रोकथाम अधिनियम जो कि 1974 में आया था। वन संरक्षण अधिनियम की अगर हम लोग बात करें तो ये 1980 में आया था। वायु प्रदूषण नियंत्रण और रोकथाम अधिनियम ये अभी मैंने आपको ऊपर बताया, तो ये 1981 में आया था। और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की बात करते हैं तो ये आया था 1986 में। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दहेज प्रतिषेध अधिनियम कौन से साल में लागू किया गया था, यानी कि डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट की बात हो रही है। और ध्यान रखिएगा इस एक्ट को संसद के द्वारा 1961 में लागू किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न आपके सामने है कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कौन से साल प्रभावी हुआ था, यानी कि बात हो रही है आरटीआई अधिनियम की। आप सभी को पता होगा कि ये जो अधिनियम है वो 2005 में आया था, लेकिन आपसे पूछा गया है कि ये लागू कब हुआ था, तो इसको लागू किया गया था अक्टूबर 2005 में। तो ये एनटीपीसी सीबीटी 1 का प्रश्न है, ध्यान रखेंगे इसके बारे में कि अक्टूबर 2005 में ये लागू हुआ था। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विधवा पुनर्विवाह को अनुमति देने वाला कानून हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर का इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था और ये एक्ट पारित हुआ था 1855 में। कब? 1855 में, सॉरी 1856 में यह कानून आया था। तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छे से ध्यान रखना है आप लोगों को इसके बारे में कि जो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट है ये हमारा 1856 में लागू हुआ था। अगला प्रश्न है कि संसद के द्वारा निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम है इसको किस वर्ष पारित किया गया था। अब ध्यान से इस प्रश्न को देखिएगा। देखिए अगर हम लोग बात करते हैं कि संसद में ये जो एक्ट है वो पारित कब हुआ था, तो ये पारित हुआ था 2009 में। कब हुआ था? 2009 में पारित हुआ था। लेकिन अगर प्रश्न आपसे ये पूछा जाए कि जो हमारा राइट टू फ्री और कंपलसरी एजुकेशन एक्ट है इसको लागू कब किया गया था, तो ये लागू हुआ था अप्रैल 2010 में। तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों प्रकार से प्रश्न आपकी परीक्षाओं में आ चुके हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कितनी अनुसूचियां हैं, तो इसका उत्तर नीचे दिया गया है। इसमें आपको टोटल 6 अनुसूचियां मिलेंगी।
आपको ध्यान रखना है कि हमारा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है ये संसद के द्वारा 1972 में पारित हुआ था। सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो इसे हम लोग मनरेगा एक्ट भी कहते हैं और ये एक्ट संसद के द्वारा 2005 में पारित हुआ था। यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। आपको याद रखना है कि इसका पूरा नाम है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. 2005 में इसको लागू किया गया था। सबसे पहली बार 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से इसकी शुरुआत हुई थी और पूरे देश की अगर हम लोग बात करते हैं तो पूरे देश में ये 2008 में लागू किया गया था। ये जो हमारा अधिनियम है इसके अंतर्गत गांव में रहने वाले जो लोग हैं उनको साल में 100 दिन के काम की गारंटी दी जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आधार अधिनियम कौन से साल हमारी संसद ने पारित किया था? तो आधार एक्ट की बात करते हैं, ये 2016 में आया था, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं नाम इसका आधार एक्ट है जो कि 2016 में हमारी संसद ने पारित किया था। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के द्वारा राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया था? तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम यानी कि जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है इसको हमारी संसद के द्वारा 1956 के साल में पारित किया गया था। और आपको पता होगा कि इसके बाद में आंध्र प्रदेश राज्य का गठन होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा भगौड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम यानी कि फ्यूगेटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट को कौन से साल में पारित किया गया था? तो ये जो एक्ट है इसको 2018 में हमारी संसद ने पारित किया था। यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम निम्नलिखित में से कौन से साल में पारित किया गया था? ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण अधिनियम है, ध्यान रखिएगा इसको साल 2013 में हमारी संसद ने पारित किया था, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिए गए किस वर्ष के उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के स्थान पर उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2018 को पारित किया गया था? तो आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश में जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है ये साल 1986 में आया था, जिसमें 2018 में एक संशोधन किया था सरकार ने, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में किस वर्ष खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम पारित किया गया था? तो खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम की बात करते हैं, इसे साल 2006 में हमारी संसद ने पारित किया था। यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा इस एक्ट का नाम है food safety and standards act 2006 और भारत की संसद के द्वारा 2006 में इसको पारित किया गया था। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शस्त्र और गोला बारूद रखने के लिए उसके उपयोग को नियंत्रित करने वाला जो शस्त्र अधिनियम है ये कौन से साल पारित हुआ था? ध्यान रखिएगा, ये जो अधिनियम है ये वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में संसद ने पारित किया था। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के अनुसार अगर कोई महिला है जो कि अपना वसीयत बिना बनाए मर जाती है तो उस स्थिति में उसकी जो संपत्ति होगी उसके ऊपर पहला अधिकार किसका होगा? तो ध्यान रखिएगा, उसके ऊपर जो पहला अधिकार है वो उसके पति का होगा। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये प्रश्न भी सीजीएल में पूछा गया था टीसीएस के द्वारा। ध्यान रखिएगा, उसके पति का अधिकार होगा, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक सींग वाला जो बड़ा गैंडा है इसको वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की कौन सी अनुसूची में रखा गया है? अभी मैंने आपको ऊपर बताया कि जो हमारा ये वन्यजीव संरक्षण अधिनियम है इसमें आपको टोटल छह अनुसूचियां देखने को मिलेंगी। आपसे ये पूछा गया है कि जो एक सींग वाला गैंडा है वो किसमें है, तो इसको हमारे देश में सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलता है और जिन भी जानवरों को सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन दिया गया है उन सभी को अनुसूची वन में रखा गया है। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी जानवर आपके दिए गए हैं, चाहे वह ब्लैक बक हो, बंगाल टाइगर हो, क्लाउडेड लेपर्ड हो, स्नो लेपर्ड हो या फिर स्वाम्प डियर हो, ये सारे हमारे ऐसे जानवर हैं जिनको हमारे देश में सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन मिला हुआ है और ये सारे अनुसूची वन में आते हैं। अगला प्रश्न है कि पूजा स्थल अधिनियम भारतीय संसद के द्वारा किस वर्ष पारित किया गया था? तो हाल ही में ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में भी है ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर के। तो आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट है ये भारत की संसद के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में पारित किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। क्या कहता है ये हमारा एक्ट, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो एक्ट में ये कहा गया है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अस्तित्व में आए किसी भी धर्म के पूजा स्थल को किसी दूसरे धर्म के पूजा स्थल में नहीं बदला जा सकता है। यानी कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जिस भी धार्मिक स्थल की जो परिस्थिति है वह परिस्थिति उसी के अनुसार रहेगी, ऐसा इस प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में कहा गया है, जो कि संसद ने उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू किया था। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा अक्सर चर्चा में रहने वाला जो यूएपीए कानून है इसको किस वर्ष पारित किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, अनप्रिवेंशन एक्टिविटी प्रोटेक्शन एक्ट जो है ये आपकी उन्नीस सौ सड़सठ में पारित हुआ था। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो नाम इसका क्या है? अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट इसका नाम है और हमारी संसद में इसको उन्नीस सौ में इंट्रोड्यूस किया गया था सबसे पहली बार, तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पहला लोकपाल विधेयक भारत की संसद में कौन से साल पेश किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बार इसको 1968 में प्रस्तुत किया गया था। हालांकि बाद में लोकसभा भंग हो जाती है तो ये आपका समाप्त हो जाता है। वर्तमान में जो हमारे यहाँ पर लोकपाल से जुड़ा हुआ अधिनियम है वो आया था 2013 में। तो दोनों आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहली बार इसको 1968 में पारित किया गया था, तो ये हमारा एक केवल बिल था, ये एक्ट नहीं बन पाया था। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि 1968 के बाद 2013 में यह एक अधिनियम बना था, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा armed force special power act, जिसे आप लोग एप्सा कानून भी कहते हैं, ये कौन से साल में पारित किया गया था? तो armed force special power act की बात करते हैं तो ये आपके साल उन्नीस सौ अट्ठावन में संसद के द्वारा पारित किया गया था। जहां पर आपके देश में अशांति जैसी स्थिति होती है वहां पर इसको लागू किया जाता है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा बालक और किशोर श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम कौन से साल में पारित किया गया था? तो ये जो हमारा अधिनियम है इसको साल 1986 में पारित किया जाता है भारत की संसद के द्वारा। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा कौन से साल में सरफाइसी एक्ट को पास किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, जब हम लोग सरफाइसी एक्ट की बात करते हैं तो इसे हमारे संसद ने साल 2002 में पारित किया था। यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अब आपसे सरफाइसी का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान रखना है securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act. तो ये जो हमारा कानून है इसको संसद ने 2002 में पारित किया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा पास आयकर अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो इनकम टैक्स एक्ट की बात करते हैं, ये हमारे देश में उन्नीस सौ बासठ में लागू हुआ था। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो एक्ट है वो 1961 में आया था, लेकिन आपसे पूछा गया है कि ये लागू कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ बासठ में लागू हुआ था। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा जो जैव विविधता अधिनियम है इसको किस वर्ष पारित किया गया था? तो बायोडायवर्सिटी एक्ट की बात करते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा संसद ने इसको 2002 में पारित किया था। यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा कौन से साल में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम पारित किया गया था? तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की बात करते हैं, जिसे आप पीपल्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट कहते हैं या रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट कहते हैं। इसको संसद ने उन्नीस सौ इक्यावन में पारित किया था। यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम कौन से साल में पारित किया गया था? तो आपदा प्रबंधन अधिनियम, जिसे आप लोग डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट कहते हैं, इसको संसद के द्वारा वर्ष 2005 में पारित किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में किस वर्ष महामारी रोग अधिनियम लागू हुआ था? कोविड के बाद में ये एक्ट काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। नाम इसका है एपिडेमिक डिसीजेज एक्ट और ये जो हमारा एक्ट है इसको भारत में अठारह सौ सत्तानवे में यानी कि अंग्रेजों के समय में ही लागू किया गया था। इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस भारतीय राष्ट्रपति ने भारतीय डाकघर विधेयक उन्नीस सौ छियासी के लिए पॉकेट वीटो का उपयोग किया था? तो ध्यान रखिएगा, ये जो पॉकेट वीटो है इसका उपयोग किया था ज्ञानी जैल सिंह ने और ये प्रश्न पिछले साल पूछा गया था सी एच एस एल में। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से जो भी महत्वपूर्ण कानून और अधिनियम थे उनके बारे में हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। जाते जाते आपसे दो सवाल हैं जिनके उत्तर आपको नीचे कमेंट में देने होंगे। आपने एक सुना होगा इंडियन पेनल कोड के बारे में, जिसे हम लोग आईपीसी कहते हैं, और एक आपने सुना होगा सीआरपीसी के बारे में। तो आपको बताना है कि ये दोनों जो कानून हैं ये हमारे देश में कौन से साल लागू हुए थे, यानी कि आईपीसी जो है और जो हमारा सीआरपीसी है ये कौन से साल में लागू हुए थे, इनके बारे में आपको कमेंट में बताना है। तो वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।